आज की इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे खानों के बारे में बता रहे हैं जो balgam और रेशे की पैदावार में इजाफा करती हैं, या यूं कह लें कि balgam और रेशे को ज़्यादा करती हैं। तो अगर आपको भी balgam के आने की शिकायत ज़्यादा रहती है तो आपको इन पांच खानों को छोड़ देना चाहिए, इनको तर्क कर देना चाहिए। Balgam कुदरती तौर पर इंसान के जिस्म में बनता है और ये कुदरती तौर पर हमारे लिए अच्छा भी होता है क्योंकि हमारी सांस की नाली को मॉइस्चराइज रखता है। हमारे जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के वायरस और बैक्टीरिया को ये जाने से रोकता है और इस तरह हमें ये बहुत सी बीमारियों से बचाता है। लेकिन जब इस balgam की मिकदार ज़्यादा हो जाए और ये ज़्यादा बनने लगे तो ये आपको तंग करता है और इसके ज़्यादा बनने का मकसद मतलब यही होता है कि आपके जिस्म के अंदर कोई ना कोई मसला चल रहा है। अब ये इजाफी balgam बनता कैसे है? जब भी आपकी सांस की नाली के अंदर कोई इन्फेक्शन होता है जो कि किसी बैक्टीरिया या किसी वायरस की वजह से हो सकता है, किसी फंगस की वजह से हो सकता है या किसी बीमारी की वजह से भी हो सकता है, तो ऐसी सूरत हाल में हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत के सेल्स अलर्ट हो जाते हैं और ये सेल्स इस वायरस या इस बैक्टीरिया से लड़ने लगते हैं और जिसके नतीजे में आपको ज़्यादा balgam बनने लगता है। इजाफी balgam बनने की दूसरी कई वजूहात में सांस की मुख्तलिफ बीमारियां भी हो सकती हैं जिनकी वजह से ज़्यादा balgam बनता है। जिन लोगों को ज़्यादा अरसे तक मुसलसल खांसी रहती है वो भी इसका शिकार हो जाते हैं। जिन इलाकों में शदीद सर्दी रहती है इन इलाकों के मकीनों को भी इसका सामना करना पड़ता है। अब बात करते हैं उन पांच खानों के बारे में जो आपके balgam बनने के अमल को तेज़ करती हैं और आपका balgam ज़्यादा बनाती हैं। सबसे बुनियादी और ज़रूरी बात यह है कि ऐसे खाने जिनमें हिस्टामिन की मौजूदगी हो या फिर जो हिस्टामिन को बढ़ाती हों, या ऐसे खाने की चीज़ें जिससे आपको तेज़ाबियत होती हो। हिस्टामिन एक केमिकल है जो आपको एलर्जी करता है। असल में जब आपको एलर्जी होती है तो आपको डॉक्टर्स की तरफ से कहा जाता है कि आप एंटी हिस्टामिन लें, यानी एलर्जी को दबाने वाली मेडिसिन ले लें, तो आपका मसला हल हो जाएगा। तो आइए इन पांच खानों के बारे में जानते हैं जिनमें हिस्टामिन ज़्यादा होती है और इसी की वजह से आपको ज़्यादा balgam बनता है। नंबर एक, दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें, दूध, मक्खन, दही वगैरह। इनमें हिस्टामिन की मिकदार ज़्यादा होती है जिसकी वजह से balgam ज़्यादा बनता है। दूसरे नंबर पर बाज़ ऐसी सब्जियां भी आती हैं जिनमें हिस्टामिन की मिकदार ज़्यादा होती है और वो आपके balgam की ज़्यादती का बायस बनती हैं, जिसमें पालक, बैंगन और टोमेटो केचप का इस्तेमाल शामिल है। तो इनको भी आपने छोड़ना है अगर आप ज़्यादा balgam का शिकार रहते हैं। तीसरे नंबर पर कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जो आपके balgam की ज़्यादती की वजह बनते हैं, जिनमें सरे फहरिस्त केला है। इसके अलावा माल्टा और अंगूर भी इन फलों में शामिल हैं जो उन लोगों को नहीं लेने चाहिए जो ज़्यादा balgam का शिकार रहते हैं। चौथे नंबर पर बाज़ ऐसी ग़िज़ाएँ आती हैं जो आपकी तेज़ाबियत में इजाफा करती हैं, वो भी balgam बढ़ाने का बायस बनती हैं। जो आपके खाने की नाली होती है और जो आपके खाने की थैली होती है, इन दोनों के दरमियान एक छोटा सा डोर लगा होता है ताकि मैदे के अंदर जो एसिड बन रहा है वो ऊपर आपके खाने की नाली की तरफ ना जाए। तो जब भी आप कोई ऐसी चीज़ खाते हैं जो तेज़ाबियत को बढ़ाती है तो इसकी वजह से वो डोर थोड़ा सा लूज़ हो जाता है और जो तेज़ाबियत वाला पानी होता है वो आपके खाने की नाली की तरफ जाता है और इसके नतीजे में आपकी जो खाने की नाली है वहाँ इरिटेशन शुरू हो जाती है और इजाफी balgam बनना शुरू हो जाता है और किसी शख्स को यूँ लगता है कि मेरे गले के अंदर कोई चीज़ फंसी हुई है। तो कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो एसिड रिफ्लक्स को बढ़ाती हैं? अगर आप बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स खाते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं, इसी तरह अगर आप सिरके का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं या प्रोसेस गोश्त खाते हैं, अगर आप खाना खाने के बाद कोला ड्रिंक्स वगैरह लेते हैं, इसके अलावा डीप फ्राइड चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, आप पकोड़े ले रहे हैं या फिर आप समोसे ले रहे हैं, तो इन सब चीज़ों से इजाफी balgam बन सकता है। पाँचवें नंबर पर आ जाते हैं फर्मेंटेड फूड्स। फर्मेंटेड फूड्स में जितनी भी फर्मेंटेड हुई हुई चीज़ें हैं, जैसे कि गोभी का अचार, इसी तरह किमची है, जितनी पिकल्स हैं या फिर जो फर्मेंटेड योगर्ट लेते हैं, ये सब चीज़ें इजाफी balgam बनाती हैं और हिस्टामिन को ट्रिगर करती हैं। तो इन पांच खानों को आपको अवॉइड करने की ज़रूरत है। अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।